और साथ ही राजस्तान से एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गई है मुन्नी जी ने हमें कॉल किया है मुन्नी जी पूछी अपना प्रश्न मुन्नी जी आप हमें सुन पा रहे हैं चलिए लगता है इनसे हमारा संपर्क तूट गया है एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए है नमस्कार जी नाम बताएं मेरा नाम रविंद्र भालगवार है मैं अलवर अजिस्कान से गोड़ रहा हूं सवाल करें सवाल यह मेरे गले में न वो मस्कुलर खिचाव होता है कभी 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 जी और हलका बाहर के तरफ पेन में रहता है अब वो भी इस्तिर नहीं है कि एक पॉइंट लोग अभी बदलता रहता है जी और ये मेरे करिएब तीन चार मैंने से है जै जादा होगी जिया थीक है ठीक है अच्छा देखिए अगर ये मस्कुलर है तो आप एकसरसाइज बता दिता हूं और ये अगर अंद्रूनी प्राबलम है तो मैं नस्खा भी बताताँ हूं पहले आप एकसरसाइज करें ऐसे ऐसे 2 मिनट WIL icon करें तीक or ऐससे ऐससे दो मिनट रोजाना करें और दस दिन लगातार करें 10 दिन में अगर कुछ रिजल्ट आ जा समझ लिए मसीश्कूलर ऋहासा निश चला जाएगा के हैं महीना दो महीना आगेशेसाइज करनी पड़ेगी पांच बार गरम पानी पीएं दिन में पांच बार खुब गरम जैसे चाय पीते हैं ऐसे गरम पानी पीजे और मेथी लीजे मेथी ऐसे पांच सो गराम के खरीब और उसमें सो गराम नमक कलोंजी मिलाएं एक नमक आता है जो कलोंजी से निकाला जाता है इसे रसायन कलोंजी कहते हैं इसमें 100 ग्राम मिलाके आधा आधा चम्मज तीनो टाइम गरम पानी से लें तो आपको फायदा मुम्किन है जे वाके में उमीद करते हैं कि आपको अपने समस्या का नेदान मिल चुका होगा एक और दर्शक है अनल जी ने हमें कॉल किया है बिहार से अनल जी सवाल पूछ सकते हैं कितनी उमर है आपकी 27 सब्सक्राइब बिल्कुल निल है या कुछ है एक दम नहीं है ठीके जिनके बिल्कुल भी किटारू नहीं होते उनके भी इसकिन में 5% पाए जाते है लेकिन ये रोग है बड़ा मुश्किल इसमें आदमे ठक जाता है इलाज कराते कराते लेकिन मैं आपको नसका बताऊंगा देखे जितनी भी ये लुआव वाली चीज़े ना राले वाली चीज़े जिसे भिंडी कच्ची भिंडी आप खा सकते हैं रोजाना दो कच्ची भिंडी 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 और ये जो पंजाबी लोगों में अक्सर खाते हैं राजमा ये रोज एक दो कटोरी खाया करें ये वेजी टेबिल के इलाज हैं और इसके मुतालिक दवाएं भी बहुत आती हैं युनानी में आप उनका भी उप्योग कर सकते हैं पहले घरे लोग इलाज करें जब अगर नहीं हो तो फिर आप युनानी इलाज ले सकते हैं और काफी टाइम लगेगा लेकिन कुछ फायदा होना जरा सा फायदा अगर आपको हो जाए समझे पूरा फायदा हो सकता है जी सीमा जी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है उत्तरप्रदेश से इन्होंने हमें कॉल किया है सीमा जी क्या सवाल करना चाहती हैं मैं उत्तों कबर से बोल रही हुँ हूँ हमें यह प्रब्लम है कि हमारी हाथ बोड़ दुखते हैं जी हाथ दुखते हैं कब से कब से इसा होता है और एज कितनी है एज कितनी आप पताईए हमारे हाथ बहुत ही ज़्यादा दुखते हैं बिटा आप अपनी एज बताईए टेलिविजन के आवाज अगर आप बंद कर दें तो बड़ी असानी हो जाएगी ठीक है अच्छा देखिए मेरी तरह बैठे हैं ऐसे बैठ जाएए और ये एकसरसाइज आपको रोजाना रोजाना करनी है दो तीन मिनट एक साथ तो कोई भी नहीं कर सकता तो एक एक मिनट करके तीन मिनट करें पूरे दिन में और ऐसे ऐसे ये तो तीन मिनट करें हो सकता है आपको दवा की जरुरत ही न पड़े और वजन न उठाएं कुछ दिन बहुत मेहनत ना करें उन हातों से जरुरत पड़े तो कैफसूल टी केर ले सकते हैं दिन में दो बार नाचते और खाने के बाद कैफसूल टी केर और वजन बिलकुल न उठाएं इलाज जब तक आप करेंगे वजन न उठाएंगे इनसे ज्यादा तो आपका ठीक होना मुम्किन है जहां वाकई में तो वजन नहीं उठाना है और उसके बाद ये पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा है कि आपकी परिशानी जो है काफी हद तक दूर हो जाएगी और साथ ही अपने तमाम दर्शकों के लिए ये भी बता दें कि जब आप हमसे कोई नुसके जानते हैं हकीम सहाब अगर आपको कोई दवाई बताते हैं तो ऐसे में उसे आजमाना बेहद ही जरूरी है जितने समय के लिए बताई जाए जिस खुराप में बताई जाए उसे जरूर आपको अपनाना है ये भी आपको बता दें कि हकीम सहाब बहुत ज्यादा व्यस्त रहते हैं ले मुन्य जी सवाल कर सकती हैं आप मुन्य जी सवाल करें सवाल करें प्रश्न करें सवाल करें साब मेरे गैस होता है यह दिनाथ होता गैस इनके पेट में गैस होती है ठीक है आप गवर से सुनिए मेरी बात गैस का डुश्मन है एक निसका जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ और वो अच्छा फाइदा करता है और एक दू दिन से ही फाइदा शुरू हो जाता है आप समझ लें कि आपको करना क्या है मेती पांच सो ग्राम लेकर पौडर बना लें और एक आता है जैतून का रसाइन इसे जैतून का रसाइन हिंदी में कहते हैं इंग्रिश में कहते हैं एस्टेक जैतून और हम आसान लेंग्वेज में कहते हैं नमक जैतून ये देखने में नमक जैसा होता है जायके में नमक जैसा नहीं होता स्वाद में नमक जैसा नहीं होता इसको 100 ग्राम 500 ग्राम मेती दाने में मिलाकर पॉडर बना लें और अधा अधा चम्मच छोटा चाय का चम्मच दिन में 3 बार खाए खाने से पहले खाएं तो ज़्यादा बेहतर है, खाने के बाद भी खा सकते हैं, आपकी समस्या का निदान मुम्किन है एक और कॉलर है हमारे साथ परशू राम जी ने हमें कॉल किया है मधुभनी से, उनकी समस्या क्या है आईए जानते हैं, जी सवाल करें अपना देखें हम आपसे घुजारिश करना चाहेंगे, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आपका ओडियो जो है काफी कम है, थोड़ा सा जोर से बताएं क्या परिशानी है आपके साथ जी परनाम परनाम जार जी आप टेलिविजन की आवास कम कर जीज प्लीज जी ठीक है ठीक है दखिए बहुर से सुनिये आप टेलीविजन की आवाद बढ़ा रखिये आपने अब बढ़ा लीजे जितनी चाहें देखिए अभी मैं हर प्रोग्राम में तीन चार बार कमसकम ये निसका बताता हूँ अच्छा कारिये करता है कि लोग की पुरानी से पुरानी परीशानी का निदान हो जाता है लेकि जरूरी है समझना कि मैं क्या कह रहा हूँ मेथी का दाना हर किचन में हर रसुई में होता है ये 500 ग्राम लेकर पॉडर बना ले और सो ग्राम आपको एक रसाइन लेना है जिसको जैतून का नमक कहते है आसान लेंग्वेज में जैतून का नमक ये नमक जैसा होता है देखने में लेकिन नमकी नहीं होता और जैतुन का नमक सो ग्राम भी आपको मिल जाए ये अस्टेक जैतुन या रसाइन जैतुन भी कहते है इसमें मिलाकर आप आदा आदा चम्मच तीनों बार खा सकते हैं खाने के पहले बेहतर है बाद में भी खा सकते हैं इसमें तासीर ये है कि उसी दिन से आपको फाइदा शुरू हो जाता है और रोज आना बहुत सारा फाइदा होता है और आदमी जल्दी अच्छा हो जाता है लेकिन आपसे निवैदन है कि आप जल्दी भी अच्छे हो जाएं तो आप इसको पूरा खा लें जो मैंने 600 ग्राम आपको मैटरीरल बता ये पूरा खा लें ताके आपको बीमारी दुबारा ना हो सके नागपुर से एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गये हैं सूरेज जी ने हमें कॉल किया है सूरेज जी प्रश्न करें आप जी मैं जी सर मुझे जुकाम की एलस्जी रेखिए पिछले चार पाच सालों से रूपाई बता जी बिटा आपकी एज कितनी है बिटाल आप अपना खास ख्यार लखें इस वहमारी के माहौल में ऐसे लोग बहुत ख्यार लखें अपना पांच बार गरम पानी जरूर पिए और सोशल डिस्टेंस का ख्यार लखें सेनिटाइजर जरूर करें लोगों से जरा दूर रहें और माजून आर केर सुबा शाम खाएं और पांच महीने तक खाएं खटी चीज बिल्कुल छोड़ दें वैसे तो यह माजून आर केर आप की इमुनिटी को बढ़ाती है जिसमें इमुनिटी की कमी होती है उसको यह परिशानी रहती है खटी चीज ऐसे लोगों को नहीं खा पानी चाहिए अगर माजून आर केर मिल जाती है तो सुबा शाम गरब पानी से खाली पेट और रात को सोते वक्त जरूर खाएं और जल्दी भी फायदा हो जा तो पांच महीने तक खाएं कम असकम ताके आप इस बीमारी से निजात पा सकें जी राजकुमार जी इस वक्त ह हाथ और पैर में हैं और सुने बस जा आइठन होता है जी उमर किदी ना की उमर फिटी जी तो ठीक है ये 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 हैसर आप अपना खूब ख्यार लखें और इस उमर के बाद ये तकलीफे आती हैं ती एक तो इलाज वो है जो आप कर रहे हैं दबा खाय जाओ और जीए इलाज युनानी है जिसके बाकाइदा सेवन से हम पूरी तना ठीक हो जाते हैं लेकिन इसमें टाइम लगता है गौन्द सियाह नाम का एक पदार्द आता है गौन्द आता है जो काले रंग का होता है काला गौन्द भी कहते हैं ये असली लेना जरूरी है बहुत कड़वा ह होता है लेकिन बहुत फाइदा करता है आदा ग्राम सुबा आदा ग्राम शाम लिया करें खाने के बाद और मेहनत करना छोड़ दे और आपके घर में अगर वेस्टन टॉयलेट नहीं हो तो वो उसका जरूर लगवाएं इस उमर में और ये इलाज में वेस्टन टॉयलेट ये कुर्सी वाला बातरूम होना जरूरी है हर घर में और ये आप सौ ग्राम भी अगर आपको मिल गया तो ये अपने खतम होने से पहले आपके रोग को खतम करने की सलायत रखता है जहां तो लगातार हम अपने तमाम दर्शकों तक जानकारी पहुंचा रहे हैं और ये भी आपको बता दें कि युनानी पध्धती की अगर बात की जाये तो इसके कोई साइड एफेक्ट नहीं होते हैं और इलाज थोड़ा सा लंबा जरूर हो सकता है लेकिन सबसे बड़ा फायदा इसका ये होता है कि यहां पर कोई साइड एफेक्ट होने के अलावा जो बिमारी है वो पूरी तरह से जड़ से समाप्त हो जाती है तो भरोसा रखना है सबर करना है और उसके बाद देखिएगा बिमारियों से किस तरह से आप छुटकारा पा सकते हैं एक और पैरों में चलने में दिक्कत आती है जी क्या उम्र है आपकी मेरी उमर बाकट डाले जी और एक तो चलने में बैठने में उठने में दिक्कत आती है और पिशाब करने में रुक रुक कर आता है और जलन रहती है पिशाब में जी चीक है तो पिशाब के लिए तो रोज एक नारियल पानी पिया करें बड़ा सा नारियल तो पशाप की परिशानी जा सकती है असानी से और इस रोग के लिए आप या तो नस्खा खुद बना लें या मैं दवा भी बता देता हूँ नस्खा ये है के काला गौन एक बड़ा कामियाब गौन कहला जाता है जिसे गौन सिया भी कहते हैं काला गौन इंतहाई कड़वा होता है और मिल से मुश्किल से नकली भी बहुत मिलता है तो असली काला गौन अगर मिल जाए तो खाली सो ग्राम खरीद लें सुबा शाम आदा आदा ग्राम पानी के साथ या बगर चर्बी के दूद के साथ या शुगर नहीं है जूस के साथ भी या कभी पानी कभी जूस कभी दूस से ले सकते हैं तो बहुत सबर करना पड़ेगा ये पाश साथ दिन के बाद फाइदा शुरू करता है और ये सो ग्राम खतम होने से पहले रोग मुक्त करने की सलाहियत रखता है